नमस्कार दोस्तों, मैं अक्षय पांडे स्वागत करता हूं आपका Studyhour में। और इस वीडियो में बात करेंगे एमटीएस के ऊपर, SSC mts 2019 के ऊपर। आप लोगों के कई लोगों के कमेंट्स आए, मेरे मीम्स पे आए थे और कम्युनिटी पोस्ट पे जितने भी पोस्ट मैं करता था उस पर आप लोगों के कमेंट आते थे। कुछ लोग का मैसेज भी आया था कि एमटीएस के ऊपर एक वीडियो बनाया जाए, क्योंकि एमटीएस के ऊपर मैंने बहुत दिनों से वीडियो नहीं बनाई है। वैसे तो मैंने बहुत दिनों से वीडियो ही नहीं बनाई है, फिर भी तो एमटीएस के में वैकेंसीज अभी अपडेटेड हुई है, इससे कितना इम्पैक्ट पड़ेगा। और अगर आप चाहते हैं कि अलग से एक मैं फिर से final cut off के ऊपर बनाऊंगा तो आपके वो इस वीडियो पे जैसा भी आपका रिस्पांस आएगा उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। टारगेट का कोई वो लाइक का कोई टारगेट वारगेट मैं नहीं रख रहा हूँ, देख लेना। अगर आप लोगों को जैसे ही मन में आप बस वो लिख देना, ठीक है। तो इसमें थोड़ा सा बात करते हैं वैकेंसीज़ के ऊपर कि वैकेंसीज़ किस हिसाब से चेंज हुई हैं और उनका कितना कितना जो है इम्पैक्ट पड़ेगा। कई जगह वैकेंसीज़ कम भी हुई हैं और क्या ये फाइनल वैकेंसीज़ हैं, इस वैकेंसीज़ से अभी बढ़ भी सकती हैं वैकेंसीज़ कि नहीं, तो पूरा इसमें डिस्कस कर लेते हैं। तो देखो जो अभी वैकेंसीज आई हैं वो आप एन डब्ल्यू आर का देख सकते हैं, स्टेट्स जितने भी हैं। पहले ये सब सब जीरो जीरो थे, जो आपका जम्मू कश्मीर हुआ, चंडीगढ़ हुआ, हिमाचल प्रदेश हुआ, हरियाणा में मतलब कम ही कम वैकेंसीज थे, कुछ कुछ में जीरो थे। अभी इस वक्त सब में कुछ ना कुछ गिनतियाँ हो गई हैं, यानी 106 वैकेंसीज हैं टोटल, ठीक है। एन आर ने फिर से संभाल लिया है, दिल्ली, राजस्थान, उत्तराखंड अच्छा खासा वैकेंसीज है, 2427 अकेले दिल्ली में है, 2807 टोटल वैकेंसीज हो गई, ठीक है। सी आर में 783 वैकेंसीज अभी है, ठीक है। 575 यू उत्तर प्रदेश में है, बिहार में 208 है और यहाँ पे भी बड़ी अच्छी Cut Off रहती है, ठीक ठाक। ई आर की बात करें 681 है वेस्ट बंगाल में, बाकी तो सब आप देख सकते हैं। सिक्किम में ज़ीरो है, चांसेस हैं कि इन फ्यूचर बढ़ भी जाए इसमें। अच्छा, अब बात करते हैं एन ई आर में। तो एन ई आर में मेघालय को छोड़ के अधिकतर मेघालय और असम को छोड़ के सब में संख्याएं बहुत कम हैं, ठीक है। त्रिपुरा में 14 हैं, टोटल 119 संख्या है। और एम पी आर में बात करें तो मध्य प्रदेश 93 है, छत्तीसगढ़ 20, और अभी मुझे लगता है इसमें एवरेज से कमी है वैकेंसीज, चांसेस हैं बढ़ने के। तो टोटल वैकेंसीज आप देख सकते हैं, डब्ल्यू आर के पहले देख लेते हैं, डब्ल्यू आर एस आर में महाराष्ट्र में तेरह सौ सैंतालीस वैकेंसीज हैं और इसमें गुजरात में दो सौ उनचास है, गोवा में आपकी सात वैकेंसीज हैं, इन टोटल सोलह सौ तीन वैकेंसीज हैं। आंध्र प्रदेश में जो है छः वैकेंसीज हैं, बिल्कुल बढ़ने के चांसेस हैं और बढ़ेगी भी। तेलंगाना में पाँच सौ है, तमिलनाडु और जो पौंडीचेरी है उसमें दो सौ इक्यानवे, टोटल सेवन नाइन्टी सेवन है। कर्नाटका में वन फिफ्टी वन है, केरला में नाइन्टी सिक्स है, two forty seven vacancies total है आपके के के आर रीजन में, ठीक है। तो ये पूरा वैकेंसीज का ग्राफ है। अब जो मैं आपको ग्राफ दिखाता हूँ वो कंपेयर करते हैं लास्ट से कितनी वैकेंसीज बढ़ी हैं, ठीक है। तो यहाँ तक तो पीडीएफ में ही था, अब इसको थोड़ा सा प्रिपेयर किया मैंने। सेवन थ्री एट टू जितनी भी टोटल हैं, और अभी लास्ट टाइम जो थी वो फाइव फोर वन फाइव थी वैकेंसीज, ठीक है। तो हम कंपेयर कर लेते हैं और आप देखते रहिएगा।
एन डब्ल्यू आर में वन ज़ीरो सिक्स वैकेंसीज अभी हैं, पहले थी फिफ्टी वन, तो यानी वैकेंसीज काफ़ी बढ़ी हैं। उसके बाद बात करते हैं एन आर में, यानी जो दिल्ली रीजन है अभी अट्ठाईस सौ सात है, उस वक्त टोटल वैकेंसीज पंद्रह सौ चौंतीस थी और उस वक्त महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा वैकेंसीज थी, इस वक्त दिल्ली जो है लीड कर रही है। ठीक है, बात करते हैं सी आर की सेवन एट्टी थ्री और सी आर में वैकेंसीज उस वक्त ज़्यादा थी नाइन वन ज़ीरो और अभी कम हुई वैकेंसीज, लेकिन बिल्कुल चांसेस जो बहुत ज़्यादा है कि वैकेंसीज इसमें इंक्रीज़ होंगी सी आर में भी। ठीक है, ये फाइनल वैकेंसीज बिल्कुल भी नहीं है। ई आर की बात करें आठ सौ सात है, आठ सौ छप्पन थी, तो लगभग आपकी ये वैकेंसीज जो हैं उनचास कम हुई हैं यहाँ पे। एन ई आर की बात करें तो एन ई आर में वन वन नाइन वैकेंसीज अभी हैं और पहले थी एक सौ अस्सी, यानी यहाँ पे भी वैकेंसीज आपकी कम हुई है। ठीक है, और उसके बाद बात करते हैं एम पी आर की एट्टी थ्री थी, तो एम पी आर में अभी जो हुई है एक सौ तेरह हुई है, थोड़ी सी वैकेंसीज बढ़ी हैं लगभग तीस करीब। बात करते हैं डब्ल्यू आर की, तो डब्ल्यू आर में पहले वैकेंसीज तेरह सौ पंचानवे थी और अभी सोलह सौ तीन है, यानी वैकेंसीज इसमें भी लगभग आप मान के चलते हो तेरह सौ तीन सौ जो है वैकेंसीज जो है बढ़ी हैं। एस आर की बात करें दो सौ चौहत्तर वैकेंसीज थी, अभी सात सौ संतानवे हैं, वैकेंसीज काफ़ी इंक्रीज़ हुई है। के के आर की बात करें तो वन थ्री टू और अभी जो है as of now two forty seven vacancies. ठीक है, तो टोटल वैकेंसीज यहाँ पे बढ़ी हैं। और अब हम बात करते हैं अठारह सत्ताईस वाले में, तो अभी देख सकते हैं एन डब्ल्यू आर में टोटल ट्वेंटी सिक्स है, एन आर में सेवन एटी फोर है, दिल्ली यहाँ पे भी काफ़ी इंक्रीज़ हुई है वैकेंसीज। सी आर की बात करें वन फिफ्टी एट है, ई आर में हंड्रेड है, एन ई आर में फिफ्टी वन है वैकेंसीज, एम पी आर में टू थर्टी एट है, डब्ल्यू आर में वन सिक्सटी थ्री है, एस आर में फिफ्टी वन है, के के आर में सिक्सटी फाइव। टोटल वैकेंसीज सोलह सौ छत्तीस हैं और यहाँ पे टोटल वैकेंसीज जो हो गई नौ हज़ार अट्ठारह वैकेंसीज हैं। अब यहाँ पे थोड़ा सा डिस्कशन करते हैं कि इसमें कितनी इंक्रीमेंट हुआ है। तो एन डब्ल्यू आर में देख सकते हैं पहले छब्बीस वैकेंसीज थी, अभी चौबीस हुई हैं, यानी कम हुई हैं वैकेंसीज। एन आर की बात करें सेवन एटी फोर वैकेंसीज थी पहले, अभी छः सौ छप्पन वैकेंसीज हैं, तो इसमें भी कम हुई है। सी आर की बात करें वन फिफ्टी एट वैकेंसीज थी, वन फोर्टी फोर हो गई है, कम हुई है। ई आर की बात करें हंड्रेड वैकेंसीज थी, अभी एक सौ एक हो गई है, थोड़ी सी बढ़ी है। एन ई आर की बात करें इक्यावन थी, अभी बासठ हो गई है। एम पी आर की बात करें दो सौ अड़तीस थी, तो आपकी दो सौ चालीस हो गई है। डब्ल्यू आर की बात करें तो वन सिक्सटी थ्री थी और आपकी थ्री सिक्सटी हो गई है। ठीक है, एस आर की बात करें फिफ्टी वन है, फोर्टी हो गई है। और के के आर की बात करें तो पहले सिक्सटी फाइव थी, फिफ्टी सेवन हो गई है। पहले सोलह सौ छत्तीस वैकेंसीज थी, अभी सोलह सौ चौरासी हो गई हैं। तो ओवरऑल बढ़ी हैं, लेकिन वैकेंसीज आपकी कई जगह जो कई स्टेट में कम हुई है। तो अभी जो लास्ट वाली पीडीएफ थी और ये वाली पीडीएफ है, दोनों TELEGRAM GROUP में मिल जाएगी आपको, Studyhour वाले आप ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पे आपको पीडीएफ मिल जाएगी। और इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं कि अब जो है इसका इम्पैक्ट कितना पड़ेगा Cut Off के ऊपर। तो देखिए ये बात तो आप अपने माइंड में रख लीजिए कि अभी ये भी फाइनल वैकेंसीज नहीं है। टोटल वैकेंसीज आपकी अभी लगभग ये समझ के चलिए दस हज़ार के तो पार होनी ही है। दस हज़ार से ऊपर वैकेंसीज बिल्कुल होंगी। लास्ट ईयर भी वैकेंसीज काफ़ी कम थी, लेकिन लास्ट ईयर का मतलब है जो दो हज़ार सोलह वाली, तो उस वक्त वैकेंसीज कम थी, लेकिन बाद में जब फाइनल ज्वाइनिंग हुई थी तो दस हज़ार छः सौ चौंसठ ऐसे समथिंग बच्चों का हुआ था। तो वैकेंसीज बढ़ जाती हैं, इधर भी ऐसा होगा, वैकेंसीज बढ़ रही हैं। अभी टाइम लग रहा है, ये क्वेश्चन अभी मत पूछिएगा कि कितने दिनों में हो जाएगा, क्योंकि कोई कह नहीं सकता है, ठीक है, क्योंकि अब कोरोना को कौन प्रेडिक्ट कर सकता है कब तक ये कंट्रोल में होगा। लेकिन तब भी सारी चीज़ें स्टार्ट हो रही हैं। अगली अब जो मीटिंग होगी वो एक तारीख को जो होगा, जो भी उसका रिपोर्ट आएगा उस पर भी बताएंगे कि क्या इन फ्यूचर क्या-क्या हो सकता है, जैसा भी वो लोग एनालिसिस करके बताएंगे। तो देखिए जाहिर सी बात है Cut Off जो है अठारह सौ जो उस वक्त मैंने बता रखा, रखा था कि मैंने उस वक्त मिनिमम बताया था, आप वो वीडियो देख लीजिएगा कि मैंने मिनिमम एक जनरल कैटेगरी के लिए बच्चे के लिए बुलाया बताया था कि लगभग अस्सी से बयासी नंबर जो हैं जिसके होंगे उसके सिलेक्शन के चांसेस होंगे। मतलब उस वक्त कई पैरामीटर्स थे, कई फैक्टर्स थे और तब वहाँ पे वो क्लियर हुआ था। अभी अगर मैं रफली एक आइडिया दूँ, मतलब बहुत ज़्यादा मैंने कैलकुलेशन नहीं करी, सिंपल से वैकेंसीज हिसाब से बढ़ रही हैं और आप कर आपको थोड़ी सी श्योरिटी चाहिए तो इतना मान के चलिए कि इतने दो हज़ार वैकेंसीज बढ़ने से कम से कम आप मान के चलिए दो नंबर आपके कम होगी Cut Off, ठीक है। और इसके वजह से देखिए अब सारी प्रोसेस आगे बढ़ रही हैं और सारी प्रोसेस आगे बढ़ रही हैं, इससे आपका थोड़ा सा लॉस हो रहा है, क्योंकि अगर प्रोसेस हो जाए तो बाकी एग्ज़ामों के लिए और फ़ायदा हो जाए, क्योंकि उन लोग की ज्वाइनिंग जल्दी हो जाएगी। तो इसमें क्या है कि ये लोग फाइट करेंगे इधर भी। और ये मैं आपको बहुत पहले वीडियो में बता चुका हूँ कि मुझे लगता है कि एसएससी इस बार ऐसा करेगी कि आप रोक के रखेगी चीज़ों को, मतलब रिज़ल्ट वो है mts का फाइनल जल्दी वो डिक्लेयर ही नहीं करेगी, मतलब आपका जो डीवी होने के बाद, बाद भी जब तक वो सीजीएल या सीएचएसएल का फाइनल रिजल्ट नहीं आ जाएगा। फाइनल मतलब कि वो वाला रिजल्ट आ जाए कि बस इतने बंदों का होगा और बाकी जो है वो अब अपना किसी दूसरे एग्ज़ाम में देखें। उससे होगा क्या कि अभी जैसे मान लीजिए सात हज़ार सात हज़ार या आठ हज़ार ये जो सेलेक्ट होंगे वो सब लोग या तो सी एच एस एल में सेलेक्ट हो जाएंगे, सी जी एल में सेलेक्ट हो जाएंगे। मुश्किल से एक हज़ार लोग जो है जिनको होम होम पोस्टिंग मिल जाएगी तो कर लेंगे, वरना तो कोई वो भी नहीं करने वाला है, ठीक है, क्योंकि सभी लोग कहीं ना कहीं सेलेक्ट हो जाएंगे। तो इसका इम्पैक्ट बहुत पड़ेगा, इसलिए इसको नहीं किया जाएगा, ठीक है। और बाकी जो है आप लोग मुझे बताइए जो भी डाउट्स हैं आपके मन में, जो भी आ रहे हैं अभी आ, आ, किसी भी एग्ज़ाम्स को लेके, और थोड़ा सा टाइम है मैं बना दूंगा मतलब कुछ दिनों में वीडियोस, ठीक है। और एक पॉइंट ये भी है कि देखो जिनको मीम्स पसंद आते हैं वो इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो करें। मैं वैसे फॉलो करने के लिए कहता नहीं हूँ किसी को, लेकिन मैं इस बार कह रहा हूँ क्योंकि आप इंस्टाग्राम पे फॉलो करो, क्योंकि यहाँ पे क्या है ना थोड़ी सी एक एजुकेशन वाला चैनल है, तो फिर मैं थोड़ा सा एक रहता है कि आ, मैं सारे मीम्स नहीं मतलब पोस्ट करता हूँ, वहाँ पे थोड़ा सा एक प्लेटफॉर्म रहेगा तो वहाँ पे एक लिमिट थोड़ा सा हम क्रॉस कर सकते हैं। तो आप वहाँ पे आइए, जिनको अगर मीम पसंद है तो, जिनको बिल्कुल नहीं पसंद है वो यहीं पे रहे, कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी मतलब हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। और बाकी जो भी डाउट्स है वो आप कहिए हमसे, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो देखने के लिए, ठीक है।